हलो वेलकम हैं आप सबका आज इस वीडियो टुट्यूरिल में हम क्वारी के बारे में बात करेंगे क्या होती है बेसिकली क्वारी है पर वैसे तो कॉमन सेंस में अगर में निमीन ही निकाले तो उसका मतलब होता है क्वेशन क्यूंकि हमारे जो सारा फोकस है फिलहाल वो ही ढालाओ आइं सब्सक्राइब करें तो यह सब कुछ है वेसी मेनींपलेट करने के लिए हम इसका यूज करते हैं कैसे यूज करते हैं उसको समझने से पहले थोड़ा सा समझते हैं इसमें जो में चीज आती है एक स्क्राइब कर सके वैसे तो हर सफ़ेर का जैसे और अपना तरीका है ग्राफिकली डाटा को मैनेज करने का बट कई बार अप्लिकेशन में हमें यूज करनी पड़ जाती है डेटाबेस को तो हम वहां पर यह एसक्यूएल यूज करते हैं तो इसमें हमारे पास बहुत सारी कमांड्स हैं उनकी कुछ कैटिकरीज हैं डेटेट dml dcl द्क घर ल're well अग्वार तो तो पर जाएंगों तो ह कینद थोड़ी सी उडिपेल में ला यहां कि लोगतों स आती है यह को सकते हैं या उसमें कुछ उल्टम कर सकते हैं कुछ कर सकते हैं अ Thenrip by बता泊 स्बेंद कितने कबिटनों होंगे हैं तो वह बनाने के लिए हम यहां पर यहर डियल कमद क्मांद में हमारे इंसर्ट बडिट् डिलीट कमांड आती यह सकर्थ N sewають E承को सारे डेटेपेस पर सारे अक्सेस नी नहीं होता है तो जिए इसको होना चाहिए वह यह grant और revoke command से बनाते और वापिस लेते हैं हमारे पास इसके अलावा जो सबसे important command है that is dkol that is data query language इसमें एक ही command आती है select command और ये use होती है database में से data को fetch करने के लिए योकि सबसे ज़्यादा queries जो किस database पर run होती है ही वह select करने की ही होती है आप अपने level पर सोचिए कि कितनी बार आप Amazon ये flip card पर जाकर product actual में purchase करते हैं और कितनी बार आप सिर्फ product को search कर लेते हैं यह purchase नहीं करते हैं जिस जाते हैं search करते हैं वापिस आ जाते हैं तो आप जो actual data fetch कर रहे होते हैं पर वहां पर select command ही run हो रही होती है तो टोटल अगर overall में एक दिन के अंदर अगर एक लाक प्रोड़क्ट सर्च कि एक लाक प्रोड़क्ट अगर किसे ने purchase हुए है total Amazon के उपर तो एक करोड़ queries जो हैं वो select की run क्यों ही होती है यानि बहुत सारे लोग है जो सिर्फ run करके देखकर आ जाते हैं प्रोड़क्ट तो select कमांड जो है वह सब से ज्यादा यूज होती है डेटा को fetch करने के लिए तो इसलिए हमारा में इसके अलावा और भी सारी कमांड जो है वह थोड़ा थोड़ा इंट्रोड़क्शन मैंने इससे पहले एक वीडियो बनाई थी उसमें दिया हुआ था इस वीडियो का लिंक जो है मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दोंगा वहां से आप क्लिक करके इसको एक बार देखिएगा जरूर इस वीडियो के बाद ताकि आपको एक आडिया लग जाए कि हां भी यह कमांड इस तरीके से इसे लिए लगाव अपर लेक्ट पर पर लेक्स यूज की जाती है इस पर सिंटेक्स होता है यहां पर जो एक्स चाल में टेबल का नाम है कि वह क्या चीज पर करना मैं यहां पर एक टेहले हैं इसमें हम यहां लगा सकते हैं स्टस्टार के साथ कंडिशन दे सकते हैं जैसे से सल्ट सेलरी ग्रीटर डैन ट्वॉंटीफ तौजन यानि हम उन एम्प्लोई ग्रिकाउट तो यह वह देखने हैं लेकिन हमें और भी चेंज करना है बाड़ डिफॉल्ट जिस रिक और में रिकॉर्ड एड़ कि हैं वही आता है बट हम उसके और को चेंज करके देख सकते हैं तो यह चीज़े आप कुछ-कुछ आपको को यादा रहोगा आपने फिलिप कार्ट पर यह चीज की हुई है लेकिन अलग तरीके से तो बैक में कैसे काम होता है वह सब चीज़ें आप यहां से सीख सकते हैं इसी तरह सब्सक्राइब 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 बहुत सारी इंफरमेशन है या किसी भी चीज से रिलेटर अप्लोई आपको समझ में ना है तो एक बार हम उपन ऑफिस में इसका प्रैक्टिकल करके देखते हैं कैसे किया जाता है यह हम आ गए हमारे ओपन ऑफिस बेस में यहां हमने दो टेबल्स बनाई हुए इसमें डेटर किया जाता है यह मैंने इससे पहले वाली वीडियो में आपको मता है अगर आपने नहीं देखिए तो एक बार देख लिजेगा आपको ठीक से हो जाए हम बात करते हैं इसमें हम क् करनी तो घशै जहाँ हो रएकोर्ट से सब्सक्राइब क्रोंड़ में बहुत बहुत हञाने इस चेट हैं आपर हमारे पास यहाँ क Bye алы करेंगे यहां पर हमारे पास यह पले और अजिपन है दो कहारीग करेंगा पर टी पर फिर क्लिक करेंगेगे तो हमारे पर फिर design view create query and SQL view design view आपके बुक में हैं पर थोड़ा से इंट्रोडेक्शन दिया हुआ है कैसी यूज करते हैं इसको हम अलग से वीडियो में देखेंगे अभी फिलाल में फोकस हमारा देखेंगे और यहां पर हमारे पास रन करने के लिए यहां से भी कर सकते हैं इसकी शौटकर किये फाइफ इस पर भी क्लिक करेंगे तो हमारी कोरी रन कर जाएगी अभी हमारे पास यहां गया है सेन्टेbeits suffered हमने कुछ मिस्टेक कि हैं टैपिंग में ऐसे from की स्पैलिंग जल्दी जल्दी में हमने गलत कर दी जबहना करते हैं तो देखिए हमारे पास साऀमें अपर हमें foreign लगा देते हैं उगुं जाते हैं रेज हाहां चाहएँ अब सिरुफ वही रिकॉर्ट पहुं हको ली इसके पहले पहले आ रहे हैं इसकी बाद में बाद में यहां पर लगाने के बाद हम करेंगे तो देखिए अब एज के आ रहे हैं जिसकी चैनल में पहले वह रिकारण आ रहे हैं पिर जिसकी ज्यादा है वह बाद में यहां इसमें ब्लिखेंगे अब इसको रन करेंगे अब हमारे पास यह देखिए डिसेंडिंग और में आ रहाए एटी टू पहले आ रहा है फिर उसके बाद 81 फिर 72 यानि जए ज्यादा है उसका नाम पहले आ रहा है तो इस तरहीं के से हम और चेंज कर सकते हैं और इसको चाहें तो इसको जो है अरेंज कर सकते हैं सैलरी जिसकी कम है पहले वह रिकॉर्ड आएं और फिर आपके देखिए भी यहां पर 12,000, 13,000, 14,000, 19,000, 22, 23, 24, अब एनी salary के according आ रहे हैं, अब इसमें भी अगर हम descending order में कर देंगे, जिसकी salary जादा है, पहले वो records आएंगे, देखिए, तो हम salary के according कर लिया हमने, अब हम चाहें तो यह name के according भी कर सकते हैं, यहां हमारे पास error आगे, क्यों आई, यहां पर एक्षिल में, जो हमारा table है, उसमें field name से नहीं है, column का नम जहां नाम लिखे हैं सबके, उसका नाम है, EMP, और capital में है, यह जो है capital में है, यह ऐसे ही type करना है, यह थोड़ा सा दिहान रखना है, तो यहां पर आप देखे, employee name, य जो name आ रहा है, इस से मैंज़िस टाइप करना है, यहां पर, यानि हमने अब name के according देखे, पहले alphabetically आ गए, जिनके A से नाम में पहले, वो फिर B, P, C, D, इस तरीके से, तो हम condition किसी भी column पे लगा है, हम order अपने according लगा सकते हैं, चेंज कर सकते हैं, तो हम इस तरीके से condition भी पचास column जो भी है, वो रिकनी देखने में तीन ही column चाहिए है, मुझे, सारी फेल्ट चाहिए हैं नहीं, तो मैं है बता दूँगा, मुझे age चाहिए, मुझे salary चाहिए, और इसको run करेंगे, देखे सिर्फ age और salary, दो ही चीज़े आ रही है, और ज़रूर नहीं है, इसका order क capital में ID, तो जिस और जो हमने वहाँ पर यूज किया है, वही सिम order यहां पर यहां है, format हम यहां यूज करना है, इसको run करके देखते हैं, पहले employee आ रही है, और फिर salary आ रही है, तो इस तरीके से हम arrange कर सकते हैं, बहुत easily इसको practice करके देखेगा, नहीं समझ में आता है, तो आ online भी काफी सारे से tools हैं, जहां पर आप इसके practice कर सकते हैं, इसके अलावा, book में एक और command दी हुई है, update command के बारे में थोड़ा सा introduction दिया हुआ है, जो के records अपडेट करने के लिए यूज की जाती है, यह पहले से हम कुछ entry कर चुके हैं, अब हमें कुछ और उसमें modification करनी है, तो यह basically उसका syntax है, जैसे हम पहले update लिखेंगे, फिर table का नाम लिखेंगे, फिर हम set लिखेंगे, फिर उसके बार हम यह बताएंगे किस column की, कौनसी value सर्च करनी है, और उसकी जगा हमाँ पर क्या लगाना है, क्या उसकी नई value होनी चाहिए, तो इसको लगाने के लिए एक बार example देख लेते हैं, जैसे update कमंड चलाने के लिए हमें जो यह वाला view है, यह काम नहीं करेगा, बेसिकली तो उसके लिए हम tools में जाएंगे, और यहां पर हमार पार SQL है, यहां हम command लिखेंगे, that is update and employee set age equals to, say, यहां पर मैं देता हूँ, that I want age 22, where employee id is equals to 102, यहां पर 102 है, आई डी, वहां पर मेरे पास age 22 हो जानी चाहिए, जिसे employee की employee ID 102 है, इसको execute करूँगा, अभी में तो error आजाएगा, क्यों आएगा error, बहुत माइनर से mistake है, exam के लिए theory paper के लिए ठीक है, बटागरा practice करने हैं, और क्यों कहीं भी error आ रहा है, उसकी बजाए यहां पर यहां पर यह जो name आरे, मेरे table का, और मेरी fields का, इनको मुझे double quotes में दे इसकी बात है, command successfully executed, तो कोई error नहीं आई है, execute हो गया यह, अब यहां पर command का कोई output नहीं आया है, हमें check की तो करना है, वो हम table के records में जाकर देख सकते हैं, कि हमारे पास change हुआ है या नहीं हुआ है, इसमें हम इसको open करेंगे, तो यहां पर देखिए, जिसका 102 था, उसकी age 22 हो गई है, तो ऐसे हम a change करनी है, salary change करनी है, या department change करना है, कुछ भी change कर सकते हैं, तो यह छोटा सा introduction ता आपका, update command का, बाकि सभी commands का, अगर आपको थोड़ा सा introduction चाहिए, बेसिक सा, इससे आपका idea, जो है concept, जो है, SQL को इसका clear हो जाए, यह जो दूसरी वाली वीडियो है, जो मैंने पहले बनाई है, इसको आप जरूर देखेगा, और यह वाली command, जो है select command की practice भी कीजेगा, और क्योंकि exam में यह आ सकती है, काफे important है, इस वीडियो में इतना ही, इसके बाद next वीडियो में हम जो है forms and reports के बारे में देखेंगे, कि forms और reports क्या होती हैं, कैसे और क्य बनाते हैं, इस वीडियो में नहीं, thank you very much.